इधर हमास और इजराइल के बीच एक छोटे से समझौते की खबर आई तो उधर खबर आ गई कि ईरान ने अब पाकिस्तान के ऊपर हमला कर दिया है। दुनिया का मीडिया ऐसे दिखा रहा है जैसे ईरान और पाकिस्तान के बीच में जंग होने वाली है, लेकिन कौन है ये जैश अल-अदल, क्यों हमला किया है ईरान ने, अमेरिका और सऊदी अरबिया से इसका क्या रिश्ता है, सब बहुत डिटेल में बताऊंगा इस वीडियो में, बने रहिए मेरे साथ। नमस्कार, टीसीएच पर एक बार फिर से आपका स्वागत है। हम लगातार इजराइल फलस्तीन वार पर वीडियोस कर रहे थे, लगातार आपको अपडेट्स दे रहे हैं और अचानक एक ऐसी खबर आती है जो बिल्कुल से चौंका देती है। खबर यह है कि ईरान ने पाकिस्तान के भीतर दो ठिकानों पर हमला किया है। अब मैं कल बता चुका हूं आपको कि ईरान ने अभी हाल में जब उसके यहां हमला हुआ था उसका बदला लेने के लिए सीरिया और इराक और कई जगहों पर हमले किए थे और उसका दावा था कि वो हमले ऐसी जगहों पर कर रहा है जो एक तो आईएसआईएस के ठिकाने हैं और दूसरा मोसाद के ठिकाने हैं। मैंने यह भी बताया था कि ईरान का कहना है और बहुत सारे लोगों का मानना है कि आईएसआईएस जो कहने को तो मुसलमानों का संगठन है वो इजराइल और अमेरिका के इशारे पर काम कर रहा है और इसीलिए आईएसआईएस का हेडक्वार्टर और मोसाद का हेडक्वार्टर आसपास मिला, दोनों अमेरिका की सरपरस्ती में काम कर रहे हैं। यह सारी न्यूज कल मैंने आपको दी थी, लेकिन अभी जो न्यूज आई है और बड़ी न्यूज आई है वो ये कि ईरान ने पाकिस्तान के अंदर जरगून की पहाड़ियां हैं, वहां पर जो क्वेटा जिला, जो बलूचिस्तान पाकिस्तान का जो प्रदेश है बलूचिस्तान, उसका क्वेटा जिला है, क्वेटा जिला के ईस्ट में, पूरब में जरगून की पहाड़ियों पर हमला किया है। और यह खबर आई भी सबसे पहले नूर न्यूज पर। नूर न्यूज के बारे में जो लोग नहीं जानते हैं मैं बता दूं कि यह ईरान का अपना न्यूज वेबसाइट है। ईरान की जो गवर्नमेंट है, सुप्रीम कमांडर ऑफ ईरान जो है, उनके निर्देश में यह चलता है। यानी आप कह सकते हैं कि ईरान का एक तरह से यह ऑफिशियल न्यूज चैनल है जिस पर यह खबर आई कि ईरान ने पाकिस्तान के भीतर जो उनका सूबा है बलूचिस्तान, उसके क्वेटा जिले में जरगून पहाड़ियों पे दो जगहों पर हमला किया और कहा गया कि यह हमला किया गया है जैश अल-अदल पे। मजेदार बात यह है कि जैश अल-अदल का मतलब होता है आर्मी ऑफ जस्टिस, न्याय की सेना। लेकिन ईरान की जो ऑफिशियल मीडिया है, मैंने आपको बताया नूर न्यूज, वो जैश अल-अदल को कहती है जैश अल जुल्म, यानी जुल्म करने वालों की सेना।
अब इसके बाद जैसा होना था, पाकिस्तान का बयान आया। पाकिस्तान ने कहा कि हमारी सीमा के अंदर हमला किया गया है। नूर न्यूज ने यह कहा था कि ये जो हमला किया गया है जिस इलाके पर, वहां पाकिस्तान का भी पूरी तरह से कंट्रोल नहीं है, लेकिन पाकिस्तान ने कहा यह हमारी अंतर्राष्ट्रीय सीमा में आता है, इसलिए कम से कम हमको खबर करनी चाहिए थी, हमको बता के ऐसा कुछ करना चाहिए था, हमारे साथ कोऑर्डिनेट करना चाहिए था। और मजेदार यह है कि यह सब कुछ तब हो रहा है जब दावोस में पाकिस्तान के जो वित्त मंत्री हैं उनकी मुलाकात हो रही है ईरान के वित्त मंत्री से। एक साथ ये फोटोग्राफ्स आई, एक तरफ ईरान के वित्त मंत्री पाकिस्तान के वित्त मंत्री से मिल रहे हैं और दूसरी तरफ ईरान ने पाकिस्तान के इन इलाकों में हमला किया है। अब इसका मतलब क्या है, इसके पीछे की रणनीति क्या है, इसकी वजह क्या है, ये सारा कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। दरअसल पाकिस्तान और ईरान की जो सीमा लगती है, जो बाउंड्री लगती है, वो लगभग 1000 किलोमीटर्स या आप कह सकते हैं 620 माइल्स की है, यानी बहुत लंबी सीमा है, 1000 किलोमीटर की सीमा है पाकिस्तान और ईरान के बीच में। यहां पाकिस्तान का जो सूबा लगता है उसको सिस्तान बलूचिस्तान कहते हैं। हिस्टोरिकली बलूच लोग यहां पर रहते हैं। अब बलूचिस्तान में लंबे समय से बलूच मूवमेंट चल रहा है जो बलूचिस्तान को पाकिस्तान से आजाद करना चाहता है। मैं अगर 1947 के पहले की बात आपको बताऊं, जब देश आजाद हो रहे थे, दोनों हिंदुस्तान और पाकिस्तान, दोनों मुल्क जब आजाद हो रहे थे, बंटवारा हो रहा था, तो बलूच उस समय भी पाकिस्तान का हिस्सा बनने के लिए तैयार नहीं थे। वो आजाद बलूचिस्तान की मांग कर रहे थे और उस समय पाकिस्तान के जो प्रीमियर थे, कायदे आजम थे, जिन्ना साहब, उन्होंने बलूचिस्तान से वादा किया था कि वो बलूचिस्तान को एक हद तक आजादी देंगे, यानी जिसको हम कहते हैं स्वायत्त प्रदेश कि पाकिस्तान के अधीन भी होगा लेकिन उसकी अपनी आजादी भी होगी। तो जिन्ना साहब ने यह वादा किया था कि बलूचिस्तान को स्वायत्त प्रदेश हम बनाएंगे, आजादी देंगे। लेकिन जैसा कि होता है, एक बार आजादी मिल गई, पाकिस्तान और हिंदुस्तान अलग अलग हो गए, बलूचिस्तान पाकिस्तान का सूबा बन गया। उसके बाद बलूचिस्तान की आजादी के सवाल को दबा दिया गया और बलूचिस्तान में तमाम ऐसे मूवमेंट हैं जो लगातार बलूचिस्तान को आजाद करने की मांग कर रहे हैं। हिंसक आंदोलन भी चल रहा है, अहिंसक आंदोलन भी चल रहा है। हालांकि बलूचिस्तान की जो आजादी की लड़ाई है उसको हिंदुस्तान ने कभी बहुत एक्टिव सपोर्ट नहीं किया है, लेकिन कश्मीर में जिस तरह से पाकिस्तान हस्तक्षेप करता है उसके मद्देनजर रखते हुए उसका जवाब देने के लिए बीच-बीच में हिंदुस्तान ने बलूचिस्तान की आजादी की बात भी की है। और यह हकीकत है कि बलूचिस्तान के अंदर मानवाधिकारों का भयानक उल्लंघन हो रहा है और पाकिस्तान में यह एक बड़ा मुद्दा है।
एक फैक्ट तो ये। अब बलूचिस्तान के अंदर जो ये डिफरेंट सारे जो मैंने आपको बताया ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उसी में एक ऑर्गेनाइजेशन था और बड़ा ऑर्गेनाइजेशन था जिसको कहते थे जुंदल्लाह। इसके जो लीडर थे वो थे अब्दुल मलिक रीगी। अब इन्होंने तालिबान के साथ भी, अफगानिस्तान में जब वो लड़ाई चल रही थी तालिबान के साथ भी इनका कुछ मेलजोल था, लेकिन वो मेलजोल बिगड़ गया और तालिबानी सैनिकों ने इनकी हत्या कर दी। यानी अब्दुल मालिक रीगी जो हैं, इनकी 2010-11 के आसपास हत्या कर दी गई। उसके बाद ये मूवमेंट लगभग बिखर गया। इसी मूवमेंट से एक नया मूवमेंट पैदा हुआ जिसका नाम दिया गया जैश अल-अदल। जैसा मैंने आपको बताया कि जैश अल-अदल का मानी होता है आर्मी ऑफ जस्टिस, यानी जस्टिस के लिए लड़ने वाले, न्याय के लिए लड़ने वाले। ये लोग बलोच अधिकारों के लिए, बलोच जो एक राष्ट्रवाद है, एक नेशनलिज्म है, उसके लिए लड़ने वाले लोग हैं। अगर हिस्टोरिकली आप देखेंगे तो बलूचिस्तान जो रहा है वो एक ऐसा कबीला रहा है जो लड़ता भिड़ता रहा है लगातार। पूरा अगर मेडिवल हिस्ट्री देखें, बाकी देखें तो बल, बलूचियों का लड़ने भिड़ने का बेहद बहादुर लड़ने भिड़ने वाले लोग रहे हैं और पाकिस्तान के साथ ये एडजस्ट नहीं हो पा रहे हैं, तो इस तरह का मूवमेंट लगातार वहां पर चल रहा है। अब ये जो जैश अल-अदल है, इसके बारे में दो बातें कही जाती हैं। एक तो यह कहा जाता है कि ईरान का जिस कुर्दिश ग्रुप के साथ संघर्ष है, सीरिया में वो ऑपरेट करता है और बाकी जगहों पे जिस कुर्दिश ग्रुप के साथ उनका संघर्ष है ईरान का, वो कुर्दिश ग्रुप इनको सपोर्ट करता है। और साथ में यह भी कहा जाता है कि इनको यानी जैश अल-अदल को सऊदी अरबिया और यूएस का समर्थन है। मैं आपको पहले बता चुका हूं कि आईएसआईएस जैसा संगठन जो देखने में मुसलमानों का संगठन लगता है, लेकिन वो इजराइल के खिलाफ एक लफ्ज नहीं बोलता है, क्योंकि उसको इजराइल और यूएस का समर्थन है। समर्थन मतलब पैसा भी देते हैं, सुरक्षा भी देते हैं और हथियार भी देते हैं। जैश अल-अदल के बारे में भी यही कहा जाता है कि बलूची आजादी वगैरह तो अलग मामला है, दरअसल इनको पाला हुआ है, इनको पोसा हुआ है, इनको हथियार देते हैं सऊदी अरबिया और अमेरिका, और इसीलिए वो उनके इशारे पर काम करता है। अब अगर आप ऐसे देखें तो पाकिस्तान के साथ भी इनके रिश्ते कोई अच्छे नहीं हैं। पाकिस्तान के ऊपर भी ये हमले वगैरह करते रहते हैं, पाकिस्तान के सैनिक भी इनसे भिड़ते रहते हैं। और ईरान के साथ तो बनने के साथ ही इनके रिश्ते बेहद खराब थे। इनकी शुरुआत ही ईरान के जो रिवोल्यूशनरी गार्ड्स हैं उनके ऊपर हमले से हुई। लगातार अगर आप देखेंगे तो दोनों के बीच में झड़प होती रही है। लगातार बनने के बाद ही 2012-13 के बाद से ही जैश अल-अदल आईआरजीसीए के ऊपर हमला करता रहा है। चूंकि बॉर्डर पे मैंने बताया आपको ऑपरेट करता है, एक तरफ पाकिस्तान की बॉर्डर है, एक तरफ ईरान की बॉर्डर है और उस पर ऑपरेट करता है। तो ये छापामार तरीके से लगातार ईरान के ऊपर हमला करते रहते हैं। ईरान के जो रिवोल्यूशनरी गार्ड्स हैं उनको मारते रहते हैं, उनका, उनको अगवा करते रहते हैं और बदले में वही होता है जो बिल्कुल नेचुरल है, यानी ईरान भी इनके ऊपर हमला करता रहता है। तो अब इनका स्ट्रेटेजिक आप पोजीशन समझिए क्या है। ये जो जैश अल-अदल है, बात ये चाहे बलूचिस्तान की आजादी की या जो भी कर रहे हो, दरअसल लगता ऐसा है कि अमेरिका और अरब के इशारे पर लगातार ये ईरान को कमजोर करने की कोशिश करते रहते हैं। ईरान के बॉर्डर से ऑपरेट करते हुए, और अच्छा वो ऐसा इलाका तो है नहीं कि बिल्कुल क्लियरली डिमार्केट हो सके, जहां भी पहाड़ी इलाके होते हैं, जहां भी बर्फीले इलाके होते हैं, वहां पर जो डिमार्केशन होता है दो बाउंड्रीज का, पाकिस्तान और ईरान का, वो नोशनल होता है कि इस पहाड़ के ऊपर आगे की जमीन आपकी, इस पहाड़ के इधर की जमीन हमारी, यानी वो नोशनल, नोशनल जो है वो डिमार्केशन है। तो उसमें इन्फिल्ट्रेट करना, उसमें थोड़ा आगे तक जाना, थोड़ा पीछे तक जाना मुश्किल काम नहीं होता है। यही हालात अगर आप देखेंगे हिंदुस्तान पाकिस्तान बॉर्डर की भी कई जगहों पर पहले थी, कम से कम कारगिल वार के पहले तक थी, अब तो काफी ज्यादा उसको डिमार्केट कर दिया गया है। तो उसमें ये छापामार तरीके से ईरान के भीतर घुसते हैं, ईरान के जो कमांडर्स हैं उनको मारते हैं और चले जाते हैं। अभी मैं आपको बताऊं, ज्यादा दिन नहीं हुए, फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर 2023, यानी अभी गए दिसंबर में, एक महीना भी पूरा नहीं हुआ, एक महीने पहले इन्होंने रस्क में, सिस्तान में, इन सारी जगहों पर आईआरजीसीए के लोगों पर हमला किया था, कई लोगों को मार दिया था और कईयों को घायल किया था, कुछ को अगवा करने का दावा इन्होंने किया था। यानी एक महीने पहले इन्होंने हमला किया था। अब ये एक महीने की टाइमलाइन आप देखिए, इजराइल और फलस्तीन में वार चल रहा है, ईरान उसको खुला समर्थन दे रहा है। आप जानते हैं कि ईरान हमास को भी समर्थन देता है, हिजबुल्लाह को भी समर्थन देता है, कुछ कुर्दिश ग्रुप है उनको भी, इराक में मिलिशिया ग्रुप है उनको समर्थन देता है। ये सारे के सारे, यहां तक कि यमन के जो हूथी हैं उनको भी समर्थन देता है। और ये सारे के सारे इस वक्त इजराइल के साथ लड़ रहे हैं, फलस्तीन के पक्ष में इजराइल के ऊपर प्रेशर बना रहे हैं कि वो किसी भी तरह फलस्तीन को आजाद करे या तो या फिलहाल कम से कम लड़ाई बंद करे, जो लगातार वहां पर कारपेट बॉम्बिंग हो रही है जिसमें लोग मारे जा रहे हैं, ये सारा सिलसिला बंद करे। यही हूथी कह रहा है, हमास कह रहा है, हिजबुल्लाह कह रहा है और ईरान भी कह रहा है। और इन सब के बीच अल अदल हमला कर रहा है ईरान के ऊपर। अगर आप वाकई इतनी बात करते हैं अपनी आजादी की और इतनी सारी चीजें हैं, तो इस समय तो आपको इजराइल के खिलाफ खड़ा होना चाहिए। लेकिन जो इजराइल से लड़ रहा है, या मान लीजिए आप इजराइल के साथ नहीं भी खड़े हो सकते हैं, तो जिस समय इतना क्रूशियल मौका चल रहा है कि फलस्तीन के होने या ना होने, फलस्तीन के वजूद के बचने या ना बचने का सवाल है, उस समय आप खामोश रह सकते हैं।
लेकिन यह संगठन यानी कि जैश अल-अदल हमला कर रहा है 15 दिसंबर 2023 को ईरान के ऊपर। इसका मतलब क्या समझ में आता है? इसका मतलब यह समझ में आता है कि अपने सरपरस्त अमेरिका और सऊदी अरबिया के कहने पर, और जब अमेरिका आपका सरपरस्त है तो इजराइल अपने आप सरपरस्त बन जाता है। यानी अमेरिका और इजराइल ईरान के ऊपर जो अलग-अलग जगहों से हमला करवा रहे हैं, एक हमला आप जानते हैं आईएसआईएस ने किया जिसमें 80 से ज्यादा लोग घायल हुए, और दूसरा हमला जिसकी चर्चा नहीं हुई क्योंकि यह पाकिस्तान बॉर्डर की तरफ से हुआ था, वो करवाया जैश अल-अदल से, जिसमें आईआरजीसीए के लोग मारे गए और घायल हुए। यानी कहने का मतलब यह है कि लगता ऐसा है कि जैश अल-अदल भी उसी खेल का हिस्सा है जिस खेल का हिस्सा आईएसआईएस है। यानी एक लाइन में कहना कि अमेरिका और इजराइल ने बहुत सारे ऐसे आतंकवादी संगठन पाले और पोसे हैं जो कहते तो बातें तो मुसलमानों की करते हैं, बाकी सब करते हैं, लेकिन दरअसल इशारे पर इजराइल और अमेरिका के वो ऐसे देशों पर, ऐसे मुल्कों पर, ऐसी आर्मीज पर हमला करते हैं जो फलस्तीन की आजादी की बात कर रहे हैं। शायद यही वजह रही होगी कि जैश अल-अदल के ऊपर बाकायदा हमला किया है ईरान ने, और छिप के हमला नहीं किया है, खुल के बताया है कि हम जैश अल-अदल के हेडक्वार्टर के ऊपर हमला हमने किया है और उसको नेस्तनाबूद किया है। अब पाकिस्तान का जो पूरा का पूरा रुख है वो बहुत क्लियर है और उसको समझना चाहिए। मैंने आपको बताया कि पाकिस्तान का भी कोई जैश अल-अदल के साथ अच्छा रिश्ता नहीं है, पाकिस्तान के भी वो मुखालिफ है, लेकिन सबके बावजूद वो पाकिस्तान के बॉर्डर के अंदर ऑपरेट कर रहे थे और कोई भी मुल्क अगर आपके बॉर्डर के अंदर घुसकर रॉकेट फेंकता है या इस तरह का हमला करता है तो वह आपकी जो बॉर्डर है, आपकी जो संप्रभुता है, उसके ऊपर हमला है। तो बिल्कुल नेचुरल है कि डिप्लोमेटिक तरीके से पाकिस्तान ने इसके ऊपर प्रतिरोध दर्ज कराया, नंबर वन। दूसरा, यह प्रतिरोध दर्ज कराते हुए पाकिस्तान ने यह भी साफ कर दिया कि ईरान ने हमें बताया नहीं था, यानी इस हमले में हम शामिल नहीं थे। अब अमेरिका जो है जिसके साथ हो पाकिस्तान, सीधे उसके मुखालिफ कैसे हो सकता है? और दूसरी बात कि पाकिस्तान यह कैसे कर सकता है कि अमेरिका जिसका सरपरस्त हो उसके ऊपर ईरान हमला करे और पाकिस्तान कहे कि हां हमने इस हमले की परमिशन दी थी, तो पाकिस्तान कह नहीं सकता है। कुछ पर्दे के पीछे क्या खेल हुआ है ये बाद में पता चलेगा या कभी पता नहीं चलेगा। अभी जो पाकिस्तान ने विरोध दर्ज कराया है उसका मैं सिर्फ डिप्लोमेटिक मतलब निकालता हूं। मुझे लगता है कि इसका कोई लॉन्ग टर्म असर नहीं होने वाला है। पाकिस्तान ईरान के बीच में किसी तरह की कोई जंग नहीं होने वाली है। डिप्लोमेटिक बातें हो गई, वहां के हाई कमीशन को बुलाकर सारा कुछ कह दिया गया, ऐतराज दर्ज हो गया और कागजों में ही यह सारा कुछ खत्म हो जाएगा, ऐसा मुझे लगता है। पाकिस्तान खुद ही दिल ही दिल खुश हुआ होगा कि चलो जैश अल-अदल के कुछ लोगों से हमें मुक्ति मिली।
लेकिन इसका असर इजराइल फलस्तीन वार में जो सारा कुछ डिप्लोमेसी चल रही है उस पर जरूर पड़ेगा। अमेरिका को यह समझ में आएगा कि ईरान को अगर हम छेड़ेंगे लगातार तो ईरान इस तरह के हमले और बढ़ाएगा। और मैं आपको बता दूं कि अभी हाल में मैंने भी खबर आपको दी थी कि ईरान परमाणु शक्ति के बहुत करीब पहुंच गया है, एटम बम बनाने के बहुत करीब पहुंच गया है। ट्रंप का एक बयान आया था कि 30-35 दिनों में ईरान जो है वो एटम बम बना सकता है और 30-35 में से मुझे लगता है कि हफ्ते 10 दिन तो बीत ही गए। इसके साथ साथ रूस के साथ उसकी आर्म्स डील हुई है पिछले दिनों। रूस उससे आर्म खरीद रहा है और उसको आर्म दे रहा है। यानी चाइना और रूस का जो एक नया समीकरण बन रहा है, जो इंटरनेशनल पावर की तरह उभरे हैं। आप जानते हैं कि यूक्रेन को लगभग तबाह बर्बाद कर चुका है रूस, अब यूक्रेन लड़ने की स्थिति में बहुत नहीं रह गया है। रूस का क्लियर अपर हैंड दिखाई दे रहा है, चाइना उसको सपोर्ट कर रहा है। चाइना ने अभी कल ही कहा है फलस्तीन के मामले में पूरी दुनिया का शांति सम्मेलन बुलाने के लिए। तो चीन और रूस का जो एक साथ बन रहा है, ईरान उससे कहीं ना कहीं जुड़ता हुआ नजर आ रहा है। और इस तरह से अमेरिका और इजराइल के खिलाफ एक इंटरनेशनल कॉम्बिनेशन जो बन रहा है उसमें ईरान एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाने जा रहा है, ऐसा इन घटनाओं से बहुत क्लियर लगता है। एक आखिरी बात मैं आपको बता के आज की बात खत्म करूं, वो ये कि तमाम सारी बुरी खबरों के बीच एक अच्छी खबर ये आई है, और अच्छी खबर कई लिहाज से है ये। वो खबर ये है कि कतर ने सफलता हासिल कर ली है इजराइल और हमास के बीच में एक समझौता कराने में, जिससे कतर और फ्रांस अपनी दवाएं उन इलाकों में, गजा के उन इलाकों में पहुंचा सकेंगे जहां पर लोग परेशान हैं। दवाओं की बहुत ज्यादा कमी थी। यूनाइटेड नेशंस भी लगातार कह रहा था कि दवाएं वहां पे पहुंचनी जरूरी हैं, और इजराइल इस बार प्रेशर में आया है। सबके बावजूद उसने इजाजत दी है कि वहां पर दवाएं पहुंच सके। मैंने आपको पहले भी बताया है कि इजराइल और हमास सामने से भले लड़ रहे हों, लेकिन पीछे से कतर उनके बीच एक डील कराने के लिए लगा हुआ है जिससे जंग फिलहाल रुक जाए। उसके बारे में कोई नई खबर आएगी तो मैं फिर आपको अपडेट करूंगा। अभी आज के लिए इतना ही, और ये एक अपील कि हमारे साथ बने रहिए, हमसे जुड़े रहिए, हमारा सहयोग कीजिए। आप हमारा सहयोग करेंगे तभी हम लगातार सच कह सकेंगे। और उसके लिए सबसे आसान तरीका है कि जो पहला कमेंट हमारे वीडियो के नीचे आपको दिखाई दे रहा है उसको खोल के देखिए। हमने बताया है कि किस तरह से आप सिर्फ नवासी रुपए में, 89 रुपीस में हमारे मेंबर बन सकते हैं, हमें सुपर thanks दे सकते हैं, आप सीधे हमारी आर्थिक मदद भी कर सकते हैं। जैसा मैं बार-बार कहता हूं कि आप हमारी मदद करेंगे, आप हमारी ताकत बनेंगे, तभी हम सत्ता और कैमरे की आंख में आंख डालकर सच कह सकेंगे। बहुत शुक्रिया।